अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा दूसरा लेक्चर है class aves के बारे में और class aves में तमाम दुनिया के परिंदे आते हैं। परिंदे दो तरह के हैं, फ्लाइटलेस बर्ड्स जो कि उड़ नहीं सकते और फ्लाइंग बर्ड्स जिनको हम उड़ता हुआ देखते हैं। अब सबसे पहले जो आपकी बुक में टेक्स्ट लिखा है उसके बारे में मैं आपको भले बताना चाहूँगी और फिर हम इनके करेक्टर्स के बारे में आएंगे। बर्ड्स और मैमल्स ये दोनों आपस में बहुत मिलते जुलते ऑर्गेनिजम्स हैं और ये दोनों के बारे में ख्याल किया जाता है कि इर्तका के अमल के दौरान, एवोल्यूशन के अमल के दौरान ये रेप्टाइल से वजूद में आए थे। अब ये बात हमें कैसे पता चली? हमें बहुत सारे फॉसिल रिकॉर्ड से भी ये बात मालूम हुई। इसके अलावा जो एक इम्पॉर्टेंट फॉसिल हमें हासिल हुआ जिसके बारे में पेपर में आपसे एक शॉर्ट क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि what do you know about Archaeopteryx, what are the characteristics of Archaeopteryx, तो उसके बारे में जो मालूम आता है वो हमें इम्पॉर्टेंट लगी और आपकी टेक्स्ट में भी ये शेयर की गई है। आर्कियोप्टेरिक्स एक ऐसा परिंदा था जो लाखों साल पहले दुनिया में वजूद में आया था और ये बहुत सारी तादाद में मौजूद था। आज हमें इसके तकरीबन सात आठ फॉसिल जो हैं वो मिले हैं। कुछ इसके इम्प्रिंट्स हैं, कुछ इसकी हड्डियों के बारे में, इसके परों के बारे में, इसकी छाप है जो हमें पत्थरों के दरमियान मिली और हमें मालूम हुआ कि ये एक ऐसा परिंदा था जिसका साइज़ कौवे के बराबर था। इसकी चोंच भी थी, चोंच में इसके टीथ पाए जाते थे। इसकी जो स्कल थी वो छिपकली के जैसी थी, लिजर्ड के जैसी थी। इसके जिस्म पर सारी जगह फेदर्स मौजूद थे। इसमें दो बड़े पर थे, उन परों के साथ क्लॉज तीन इसमें पाए जाते थे और लंबी सारी इसकी एक टेल होती थी और वो पूरी की पूरी टेल भी आ, बहुत सारे बड़े बड़े फेदर्स से ढकी हुई थी। जैसे आज भी हम परिंदों को देखते हैं कि उनके जिस्म पर जा बजा बाल नुमा साख्तें होती हैं जो कि फेदर्स कहलाती हैं। यहाँ आपको मैं एक डायग्राम भी दिखाना चाहूँगी कि ये आर्कियोप्टेरिक्स ये एक इमेजिनरी तस्वीर है जो कि कंप्यूटर्स में डाली गई है। आ, इसके बारे में सारी मालूमात हमने कंप्यूटर्स में डाली और उसे प्रोग्राम्स यूज़ किए तो हमें मालूम हुआ कि आर्कियोप्टेरिक्स इस तरह का दिखता होगा। तो आप देख सकते हैं कि इसके विंग्स, उनमें बहुत सारे फेदर्स, लंबी सारी टेल और इसकी अगर आप स्कल देखें तो आपको लगता है कि ये तो कोई छिपकली नुमा ऑर्गेनिज्म है। अब बात करते हैं आज के परिंदों के करेक्टर्स के बारे में। आज के जो परिंदे हैं ये एंडोथर्मिक है, ये अपने दर्जा हरारत को किसी हद तक कंट्रोल कर लेते हैं और ये खासियत मैमल्स में भी है जो कि हमारा अगला ग्रुप होगा जो इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे। जो बर्ड्स हैं उनके जिस्म पर बाल नुमा साख्तें हैं, उन बाल नुमा साख्तों को फेदर्स कहते हैं। फेदर्स उनके पूरे जिस्म पर एक स्केलेटन की तरह पाए जाते हैं, तो हम कहते हैं कि there is an exoskeleton of feathers which is present on the body of the birds. फिर बर्ड्स में दो विंग्स पाए जाते हैं। मैंने एक इस वक्त यहाँ ड्रॉ किया है, लगभग इस तरह की शेप होती है और इन पर भी जा बजा आपको बहुत बड़े बड़े लंबे लंबे फैदर्स नज़र आते हैं, जो कि जानदार को हवा को नीचे की तरफ धकेलने में लाइक this और फिर उछाल की कुव्वत ऊपर की तरफ उठने की तरफ जो है वो मददगार साबित होते हैं। बर्ड्स भी क्योंकि टेट्रापोड्स हैं तो दो इनके विंग्स हो गए, वो फोर लिम्ब हो गए, दो इनमें हाइंड लिम्ब होते हैं जो इनकी टांगें होती हैं, इनकी टांगों पर स्केल्स पाए जाते हैं और स्केल्स में आगे पंजा बना होता है। तो स्केल्स वाली इन टांगों के साथ, इस पंजे के साथ ये खड़े होते हैं और विंग्स के साथ ये फ्लाई करते हैं। फिर उसके बाद इनकी स्पिंडल शेप बॉडी है, दोनों तरफ से नोकीली है, आगे बीक है, बीक में दांत नहीं होते, बीक कैरेटिन की थिक प्रोटेक्टिव प्रोटीन्स की हॉर्नी सी बनी होती है, सख्त सी, जिससे ये खुराक को पकड़ने, अपने बचाव के लिए इस्तेमाल करते हैं अपनी बीक को। और यहाँ पर आप इनकी दो छोटी टांगे देख सकते हैं, तो ये हाइंड लिम्ब हो गई और ये दो इसके फोर लिम्ब हो गए। अगर हम इसके एंडोस्केलेटन की बात करें तो एंडोस्केलेटन जिस्म के अंदर पाया जाता है, बोन्स का बना हुआ है, लेकिन इनकी बोन्स की खास बात यह है कि ये अंदर से खोखली हैं, इसमें खाली जगह हैं जिसमें हवा होती है, उन्हें एयर स्पेसेस कहते हैं। यहाँ मैंने आपको एक हड्डी बनाकर दिखाई है कि अगर बर्ड की एक बोन को देखें तो आपको जा बजा वाइट कलर में खाली हिस्से नजर आएंगे। उसके बाद अगर हम इनकी बात करें इनकी जबड़ों की, तो इनके दो जबड़े हैं, ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ। और जॉ में इनको खोल के देखें तो टीथ मौजूद नहीं और बाहर की तरफ सिर्फ बीक यानी कि चोंच मौजूद है। हार्ट की बात करें और सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो बड़ा एफिशिएंट सर्कुलेटरी सिस्टम है, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है, जिसमें खून जो है वो रगों में दौड़ता है। दो एट्रियम है, दो वेंट्रिकल है, कंप्लीट पार्टीशनिंग है, कहीं पर भी मिक्सिंग ऑफ ब्लड आप देख सकते हैं कि नहीं है। एक बड़ी अयोटा होती है जो कि खून की सबसे बड़ी नाली होती है, ये पीछे की तरफ राइट साइड की तरफ मुड़ती है और फिर सीधा होकर आ जाती है और खून सप्लाई करती है तमाम जिस्म के अंदर। इनमें दो लंग्स पाए जाते हैं और क्योंकि ये हवा में मुसलसल फ्लाई करते हैं तो हवा के कमो बेश दबाव का सामना भी इन्हें करना पड़ता है, इसीलिए इनके साथ लंग्स की जो साथ एसोसिएटेड थैलियाँ होती हैं जिन्हें हम एयर सैक्स कहते हैं। एयर सैक्स बाज़ दफ़ा इनकी बोन्स के अंदर भी पेनिट्रेट की होती हैं, तो ये इजाफी थैलियाँ होती हैं जो हवा को सेव करती हैं, उसमें से ऑक्सीजन को गैदर करती हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को खारिज करवाती हैं। अब अगर हम इनकी बात करें तो और छोटे-छोटे ऐसे करेक्टर्स हैं जो बड़े इंपॉर्टेंट हैं बर्ड्स में। आप जानते हो कि सांस की नाली जो होती है वो ट्रेकिया होती है, ट्रेकिया सीने की तरफ जाके दो हिस्सों में, दो ब्रांचेस में डिवाइड हो जाती है जिन्हें ब्रोंकस कहते हैं, क्योंकि दो हैं तो हम ब्रोंकाई बोलेंगे। तो ट्रैकिया और ब्रोंकाई के ऊपर की तरफ एक मखसूस ऑर्गन पाया जाता है इनमें जिसे साइरिंग्स बोलते हैं। साइरिंग्स इनको मदद दे देता है बोलने में। तो बर्ड्स भी मुख्तलिफ तरह की आवाज़ें पैदा करते हैं, ये आवाज़ें इस साइरिंग्स की वजह से होती है।
बर्ड्स में जो ब्लैडर है, यूरिनरी ब्लैडर, वो मौजूद नहीं है और ये अपने जो रेक्टम है उसी रीजन से फीकल मटेरियल को यूरिनरी वेस्ट के साथ यानी नाइट्रोजनस वेस्ट के साथ जिस्म से पेस्ट की शक्ल में खारिज करते हैं। इसके अलावा रेक्टम के साथ ही एसोसिएटेड जो ओपनिंग है जो जिस्म से बाहर खुलती है क्लोएका, उसके थ्रू ये एग लेइंग का काम भी करते हैं और वेस्ट को खारिज करने का काम भी करते हैं। सेक्सेस इनमें सेपरेट है, यानी बर्ड्स में आप देखेंगे मेल बर्ड अलहदा, फीमेल बर्ड अलहदा, और एग्स जो हैं ये प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा करते हैं और इनके एग्स खासे यॉकी भी होते हैं जिसमें यॉक, एल्बुमिन, बहुत सारी वेरियस प्रोटीन्स शामिल होती हैं। डेवलपमेंट उस अंडे के अंदर होती है और इंटरनल फर्टिलाइजेशन इनमें होती है जिसमें sperms are being release inside the female body, तो इन्हें पानी वगैरह की ज़रूरत नहीं है अपने गैमेट्स को रिलीज़ करने के लिए। उसके बाद बहुत सारे बर्ड्स में क्योंकि ये थोड़ा सॉलिड सॉलिड करके बीक से थोड़ा बहुत छोटा छोटा कुतर के छोटा करके फूड को खाना पसंद करते हैं, तो इनके जिस्म में एक थिक वॉल वाला पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि गिजर्ड कहलाता है, जो कि खुराक को हज़म करने में मदद देता है। तमाम दुनिया के बर्ड्स में फ्लाइंग बर्ड्स ज़्यादा हैं और फ्लाइटलेस बर्ड्स कम हैं। फ्लाइटलेस बर्ड्स दुनिया में वो हैं जैसे आप देख सकते हैं ऑस्ट्रिच है, शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकता, कीवी है, इसके अलावा रिया, कसौवरी भी हैं, इनके आपकी बुक में नाम नहीं लिखे लेकिन मैं आपको नॉलेज देने के लिए बता रही हूँ। इसके अलावा फ्लाइंग बर्ड्स में आप देख सकते हो कि pigeon, parrot, sparrow, कोयल, ईगल वगैरह सब हैं। बर्ड्स में अमूमन गोनेड्स दो होते हैं, लेकिन फंक्शनल जो फीमेल में बॉडी में वो एक ही ओवरी फंक्शनल होती है। ईगल ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसमें दोनों ओवरीज फंक्शनल होती हैं, एक गोनेड बेहतर तरीके से डेवलप नहीं होता और एक बेहतर तरीके से डेवलप हुआ होता है। तो ये सारे जो करेक्टर्स हैं बर्ड्स के, हमने पहले देखा उसकी और मैमल्स की एवोल्यूशन के प्रोसेस के दौरान के डेवलपमेंट कैसे हुई, फिर हमने एक फॉसिल बर्ड आर्कियोप्टेरिक्स के बारे में बात की और उसके बाद हमने बर्ड्स के सारे करेक्टर्स के बारे में बात की। इसके साथ मेरा आज का लेक्चर ख़त्म होता है। अब मैं लास्ट लेक्चर इस चैप्टर का क्लास ममेलिया अपलोड करूँगी इंशाल्लाह कल, और उसके साथ आपका ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। अल्लाह हाफिज़।